नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से triveni tech channel में स्वागत है। दोस्तों, आज का ये वीडियो कोई टेक्निकल वीडियो नहीं है। इसमें मैं आपको अपने अपने गांव के कुछ पार्ट को दिखाऊंगा और मैं इस वीडियो में आपको दिखाना चाहता हूं कि मेरे गांव में कैसे कैसे लोग रहते हैं, क्या-क्या करते हैं। तो ये वीडियो आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा, आप इस वीडियो को पूरे लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मेरे गाँव के चारों तरफ आपको केवल हरियाली हरियाली दिखेगी, साथ में अलग-अलग वेरिएंट का सब्जी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये है पत्ता गोभी का, और इधर आप देख पा रहे होंगे कि मटर का है, साथ में इसमें सरसों लगा हुआ है। और ये आप देख रहे हैं ये आलू का खेती है। ये देख सकते हैं बैगन का पेड़ है। इसमें आज इस साल बैगन में थोड़ा सा बीमारी हो, हो जाने के कारण से इसमें बहुत सारा बैगन का पेड़ मर चुक मर रहा है। ये देख रहे हैं आप राहर का पेड़ है, राहर दाल। और इधर आप देख पा रहे हैं कि मक्का का है। दोस्तों, मेरे क्षेत्र में आपको सालों भर मकई देखने को मिलेगा। ऐसे दूसरे क्षेत्र में आपको टाइम टू टाइम केवल मकई के सीजन पर, मतलब बरसात में ही आपको मकई मिलता है, लेकिन मेरे क्षेत्र में आपको एनी टाइम मिलेगा। ये देख रहे हैं फ्रांस बीन का है, बीन्स उसका पेड़ है। और ये देख रहे हैं इसमें भी आलू है। तो दोस्तों, आलू की संख्या बहुत ही ज़्यादा है और ऐसे डिमांड भी रहता है आलू का बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए आलू का पेड़ ज़्यादा ही है। और ये मेरा सिर्फ एक क्षेत्र ही है, मतलब गांव का एक एक तरफ, और मेरे गांव के चारों तरफ ही आपको ऐसे ही हरियाली देखने को मिलेगा। ये फिर से ये बैगन का पेड़, इसका पेड़ काफ़ी अच्छा है, मरने की शिकायत इस पर नहीं है। और आगे आप फिर से देख रहे हैं कि राहर का पेड़ लगा हुआ है। राहर दाल जो हम लोग करते हैं वह चीज़ है। और इधर फिर से आलू का ही है। तो मैं अपने कैमरा से मैं अपने गांव के चारों तरफ तो नहीं दिखा सकता हूं। आप उधर देख पा रहे होंगे दूर में एक केला का भी बागान है। तो मैं कभी आपको ड्रोन से पूरा ये अपना गांव का शॉट लेकर दिखाऊंगा कि ड्रोन में कितना अच्छा मेरा गांव दिखता है। ये देख पा रहे हैं कि मटर का यहाँ पर पेड़ है। तो दोस्तों, ये देख पा रहे होंगे कि ये आलू का खेत है, इसमें आलू लगा हुआ है पूरे खेत में। और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि यह मिट्टी तैयार किया जा रहा है अगली खेती के लिए। साथ में आप देख पा देख सकते हैं कि एक गोबर का इकट्ठा है, ये खाद के रूप में यूज किया जाता है गोबर को। साथ में इधर आप देख पा रहे हैं काफ़ी इलाका फिर से तैयार किया जा रहा है अगले खेती के लिए। इसके अलावा आप देख पा रहे हो कि मेरे अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग वेरिएंट के अलग-अलग खेती आपको नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों ये देख पा रहे हो कि ये धान का खेत था, इसमें कटाई हो चुकी है, लेकिन इस काफ़ी डिजाइनदार आपको दिख रहा है, इसलिए मैं इस चीज़ को भी आपको दिखला रहा हूँ। ये एक बीन्स का खेत है, पौधे में फूल आना स्टार्ट हो गया है, अब ये फलना स्टार्ट होगा। साथ में आप देख पा रहे हो कि मकई का छोटा-छोटा पौधा है। तो दोस्तों मकई निकलते जाता है और पौधा फिर से लगाया जाता है। ये पत्ता गोभी का खेत था, सारा सब्जी निकल चुका है। अब ये देख पा रहे हैं कि यह मिक्स खेती है, इसमें बीन्स भी है और पत्ता गोभी भी है, पत्ता गोभी भी और दोनों का मिक्स। साथ में इसमें फूल जो फूल वाली होती है वो चीज़ भी है और पत्ता गोभी भी है। साथ में इसमें आप देख पा रहे होंगे कि बीन्स भी लगा हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से मिक्स खेती भी मेरे घर तरफ होता है। और आप मेरे गोला क्षेत्र को जानते ही होंगे, मेरा घर गोला पड़ता है रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर। यहाँ पर आपको अलग-अलग वेरिएंट के सभी सब्जियाँ आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों इस ब्लॉग में इतना ही सा था।
तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।